Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका Mayank. हम लोगों की यहाँ पर class 11 NCERT geography की किताब भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत चल रही है। आज आपका इसी क्रम में अध्याय छठवां है। यहाँ पर हम लोग भू आकृतिक प्रक्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग हमारी भूपर्पटी में पाई जाने वाली जो भू आकृतियां हैं, उनके बनने की जो प्रक्रियाएं हैं, उन प्रक्रियाओं के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारी पृथ्वी में तीन लेयर्स पाई जाती हैं। इसकी जो सबसे ऊपरी लेयर्स है उस लेयर को भूपर्पटी या फिर क्रस्ट कहा जाता है। और क्रस्ट और हमारा जो ऊपरी मेंटल है, यानी क्रस्ट के बाद जो लेयर आती है उसको मेंटल कहा जाता है। तो क्रस्ट और जो ऊपरी मेंटल है तो इसका कुछ भाग मिलकर जो है स्थल मंडल या फिर लिथोस्फीयर का निर्माण करता है। और स्थल मंडल पर ही आपकी विभिन्न प्रकार की जो भूआकृतियां हैं वो बनती हैं, जैसा कि आप लोग पहले भी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर हम उसी भूपर्पटी के बारे में, उसी स्थल मंडल के बारे में और वहाँ पर बनने वाली जो भूआकृतियां हैं उनके बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो हमारी जो भूपर्पटी है ये गतिशील है, यानी गत्यात्मक है, और यह क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दिशाओं में संचलित होती रहती है। देखिए, इस तरह का जो संचलन है इसको हॉरिजॉन्टल या फिर क्षैतिज संचलन कहा जाता है। तो जो आपकी प्लेटें हैं, जैसा कि आपने पढ़ा है कि हमारा जो स्थल मंडल है इसकी निचली निचली जो स्टेज है, निचली नीची सतह पर प्लेटें पाई जाती हैं और प्लेटें लगातार गति कर रही हैं। तो प्लेटों का जो संचलन होता है वो क्षैतिज संचलन होता है। जब एक प्लेट दूसरी प्लेट से टकराती है तो टकराने से क्या होता है, वहां पर जो अवसाद होते हैं या फिर वहां पर जो चट्टानें होती हैं उन पर दबाव पड़ता है। तो दबाव पड़ने की वजह से क्या होता है, जो चट्टानें होती हैं वो वलन पड़ जाते हैं। तो कई बार क्या होता है, जो आपकी भूपर्पटी है उस पर जब दबाव पड़ेगा तो वहां की जो चट्टानें होती हैं वो ऊपर की ओर उठने लगती हैं। तो इस तरह का जो संचलन होता है इसको ऊर्ध्वाधर या फिर वर्टिकल संचलन कहा जाता है। देखिए, आपने देखा होगा कि हमारी भूपर्पटी पर जो जो कुछ आप भूआकृतियां देखते हैं वो एक जैसी नहीं है। कहीं कहीं पर ऊंचे ऊंचे पर्वत हैं, कहीं पर पठार हैं, कहीं पर मैदान हैं, कहीं पर गहरी गहरी खाइयाँ हैं, भ्रंश हैं। तो ये सब आप देखते होंगे। तो ये सब जो आप बाह्य सतह पर जो कुछ आप देख रहे हैं, भूआकृतियाँ देख रहे हैं, जो कि एक जैसी नहीं है, इनमें अंतर पाया जाता है। तो ये जो अंतर है इसके पीछे का जो मेन रीजन है वो है पृथ्वी के जो आंतरिक बल हैं, आंतरिक बलों में पाए जाने वाला अंतर इन्हीं अंतरों के लिए उत्तरदायी है। तो यहाँ पर वही बात बताई गई है कि भूपर्पटी का निर्माण करने वाले जो पृथ्वी के भीतर सक्रिय आंतरिक बल हैं, इनमें पाए जाने वाला अंतर ही हमारी पृथ्वी की बाहरी सतह में अंतर के लिए उत्तरदायी होता है। हमारा जो धरातल है ये सूर्य से प्राप्त ऊर्जा के द्वारा प्रेरित जो बाह्य बल हैं इनसे अनवरत प्रभावित होता रहता है। यानी सूर्य की ऊर्जा की वजह से हमारा जो पृथ्वी का बाहरी सरफेस है, जिसमें आप पर्वत, पठार, मैदान वगैरह देखते हैं, ये लगातार प्रभावित होता है। तो जो पृथ्वी के ऊपर जो बाहर से बल लगते हैं, हमारी भूपर्पटी पर जो बाहर से बल लगते हैं उनको बहिर्जनिक या फिर एक्सोजेनिक फोर्स कहा जाता है, और जो अंदर से बल लगते हैं उनको अंतर्जनित या फिर एंडोजेनिक बल कहते हैं।
देखिए, बहिर्जनिक जो बल होते हैं इनकी क्रियाओं का परिणाम क्या क्या होता है? जो हमारी उभरी हुई भूआकृतियां हैं इनका विघर्षण होता है, यानी कि जो बाहर से जो बल लगते हैं, अपक्षय, अपरदन, ये सब जो बल लगते हैं इनसे क्या होता है, हमारी जो उभरी हुई भूआकृतियां होती हैं इनका विघर्षण होता है, ये घिसती जाती हैं और ऐसे करके बेसिन या फिर निम्न क्षेत्र या फिर गर्तों का भराव होता है। जैसा कि आप अभी आगे पढ़ेंगे कि अपक्षय अपरदन से क्या होता है, निक्षेपण की प्रक्रिया होती है। जो आपके अपरदित पदार्थ होते हैं एक जगह पर जाकर निक्षेपित होते हैं, तो ऐसे करके जो गर्त वगैरह होते हैं उनका भराव भी होता है निक्षेपण से। देखिए, धरातल पर अपरदन के माध्यम से जो उच्चावच है, जो भी आपकी ऊंचाई वाले स्थान है, इनके मध्य अंतर के कम होने को तल संतुलन कहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि हमारा जो प्रायद्वीपीय भारत है, तो प्रायद्वीपीय भारत की जो पहाड़ियां हैं वो हिमालय की तुलना में बहुत ज़्यादा ऊंची नहीं है। इसका रीजन क्या है कि समय के साथ साथ इनका लगातार अपक्षय अपरदन होता रहा है और इसी वजह से इनकी ऊंचाई कम हो गई है। तो इस प्रक्रिया को क्या है, तल संतुलन या फिर ग्रेडेशन कहा जाता है। सामान्यतः जो अंतर्जनित बल हैं ये मूल रूप से भूआकृतिक निर्माण करने वाले बल हैं और जो बहिर्जनिक प्रक्रियाएं हैं ये मुख्य रूप से भूमि विकर्षण बल होती हैं। यानी कि हमारी जो आंतरिक बल हैं जिनको हम अंतर्जनित बल कहते हैं, इनसे हमारी भूआकृतियों का निर्माण होता है। जैसे पर्वत, पठार, समतल मैदान, इन सब का निर्माण किनसे हो रहा है, अंतर्जनित बलों से हो रहा है। वहीं जो आपकी बहिर्जनिक प्रक्रियाएं हैं वो लगातार आपके जो स्थल है या फिर लगातार जो आपका भूपर्पटी का ऊपरी भाग है इसको विकर्षित कर रहे हैं। अब देखिए आगे यहाँ पर भूआकृतिक प्रक्रियाओं के बारे में बताया गया कि कौन कौन सी भूआकृतिक प्रक्रियाएं होती हैं। अब जैसा कि यहाँ पर हम लोग पढ़ चुके हैं, अंतर्जनित और जो बहिर्जनिक बल हैं वो हमारी भूआकृतिक प्रक्रियाओं के लिए उत्तरदायी हैं। तो धरातल के पदार्थों पर अंतर्जनित और बहिर्जनिक बलों द्वारा भौतिक दबाव और रासायनिक प्रक्रियाओं के कारण भूतल के विन्यास में परिवर्तन को भूआकृतिक प्रक्रियाएं कहते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि जो अंतर्जनिक बल हैं उनसे भौतिक दबाव लगता है, वहीं जो आपके बहिर्जनिक बल हैं उनसे विभिन्न प्रकार की रासायनिक प्रक्रियाएं होती हैं। जैसे कि अपक्षय है। अपक्षय क्या है? अपक्षय एक मौसमी और जलवायु वाली प्रक्रिया है। इसमें सूर्य के प्रकाश, वर्षण इत्यादि से जो ऊपरी चट्टानें होती हैं उनका विघर्षण होता है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि जो भौतिक दबाव है, भौतिक दबाव लगते हैं अंतर्जनित बलों से, वहीं बहिर्जनिक जो बल हैं वो रासायनिक क्रियाओं के लिए उत्तरदायी होते हैं और इनकी वजह से हमारे जो भूतल का सरफेस है, यानी हमारी पृथ्वी की भूपर्पटी का जो सबसे ऊपरी सरफेस है, इसमें लगातार परिवर्तन होता रहता है और इसी परिवर्तन को भूआकृतिक प्रक्रियाएं कहा जाता है। पटल विरूपण और ज्वालामुखीयता ये अंतर्जनित भूआकृतिक प्रक्रियाएं हैं। वहीं अपक्षय, बृहत्क्षरण, अपरदन, निक्षेपण ये सभी क्या है? ये सभी बहिर्जनिक भूआकृतिक प्रक्रियाएं हैं। देखिए प्रकृति के किसी भी बहिर्जनिक तत्व, बहिर्जनिक तत्व में जैसे आपका जल आ जाता है, हिम आ जाती है, यानी हिम का मतलब जो आपने बर्फ वगैरह देखी होगी पहाड़ों पर, तो वो, वो हिम है। तो जल, हिम, वायु, लहरें, समुद्र की जो लहरें हैं, धाराएं हैं, ये सब क्या है? ये सब धरातल के पदार्थों का अधिग्रहण, परिवहन करने में सक्षम है। तो इन सबको भूआकृतिक कारक कहा जाता है, यानी ये सब फैक्टर माने जाते हैं, भूआकृतिक कारक माने जाते हैं। यानी इनसे जो है आपके जो, जो आपकी पृथ्वी के जो विभिन्न प्रकार के पदार्थ हैं उनका अधिग्रहण होता है, परिवहन होता है।
देखिए, जब ये तत्व ढाल प्रवणता के कारण गतिशील हो जाते हैं तो पदार्थों को हटाकर ढाल के सहारे ले जाते हैं और निचले भागों में निक्षेपित कर देते हैं। जैसे आपने देखा होगा जो आपके पहाड़ वगैरह होते हैं ऊंचे ऊंचे होते हैं, तो पहाड़ों में इस तरह से ढाल प्रवणता होती है, यानी इस तरह का स्लोप होता है, इसको ढाल प्रवणता भी कहा जाता है। तो कई बार क्या होता है, जब ऊपर से चट्टानें घिस जाती हैं, समय के साथ साथ टूट फूट जाती हैं, तो वहाँ से क्या होता है, वहाँ से ये ढाल के सहारे पदार्थ जो होते हैं नीचे की तरफ आ जाते हैं और इनको बहता जल है या फिर वायु वगैरह है, इनको वहाँ से उड़ाकर ले जाते हैं, दूसरे स्थान पर ले जाते हैं। तो ऐसे करके आगे जाकर ये निक्षेपित कर दिए जाते हैं, निचले भागों में ये निक्षेपित कर दिए जाते हैं। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है गुरुत्वाकर्षण बल। तो गुरुत्वाकर्षण जो है, देखिए गुरुत्वाकर्षण की वजह से जो ऊपर की वस्तु होती है वो धरातल पर आकर नीचे गिरती है, यानी स्वतंत्र रूप से ऊपर से छोड़ी हुई वस्तु जो होती है वो नीचे आकर गिरती है। तो गुरुत्वाकर्षण जो है ये ढाल के सहारे सभी गतिशील पदार्थों को सक्रिय बनाने वाली दिशात्मक बल होने के साथ साथ धरातल के पदार्थों पर दबाव भी डालता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ऊपर के जो पदार्थ होते हैं जब वो स्वतंत्र अवस्था में चलते हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से निचली की तरफ, नीचे की तरफ वो आते जाते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, नीचे की जो चट्टानें होती हैं जब आकर उन पर गिरते हैं तो वहां पर दबाव भी पड़ता है। अप्रत्यक्ष गुरुत्वाकर्षण प्रतिबल लहरों और ज्वार भाटा जनित धाराओं को क्रियाशील बनाता है, यानी जो आपका इनडायरेक्ट गुरुत्वाकर्षण प्रतिबल है, स्ट्रेस है, इसकी वजह से जो आपकी समुद्र की जो लहरें हैं या फिर समुद्र में आने वाला ज्वार भाटा, जिसकी वजह से समुद्र का जो पानी है लगातार ऊपर उठता है, नीचे गिरता है, तो ये इन्हें क्रियाशील बनाता है। गुरुत्वाकर्षण जो है और ढाल प्रवणता के अभाव में जो गतिशीलता है यानी जो मोबिलिटी है ये संभव नहीं है। अगर गुरुत्वाकर्षण बल ना हो और ढाल की प्रवणता ना हो, यानी कि जो आपकी पहाड़ों वगैरह में स्लोप आप देखते हैं अगर वो ना हो तो क्या है, पदार्थों का जो गति है उसमें संभव नहीं है। जैसे हम मैदानों की बात करें तो मैदानों में अगर मान लीजिए कोई मैदान में कोई वस्तु या चट्टान पड़ी है और जब तक वहां पर क्या कोई दबाव नहीं पड़ेगा तो क्या वो गति करेगी, नहीं करेगी। तो यहाँ पर वही चीज़ है, इसके लिए जरूरी क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल। तो जब तक आपके ढाल प्रवणता नहीं होगी, स्लोप नहीं होगा और गुरुत्वाकर्षण बल काम नहीं करेगा, तब तक गतिशीलता संभव नहीं होगी। अतः अपरदन, परिवहन और निक्षेपण भी नहीं होगा। तो अपरदन, परिवहन और निक्षेपण के लिए गुरुत्वाकर्षण बल और ढाल प्रवणता का होना जरूरी है। देखिए, गुरुत्वाकर्षण वह बल है जो आपके भूतल के सभी पदार्थों के संचलन को प्रारंभ करता है, यानी इसके अभाव में हमारे भूतल के जो पदार्थ हैं इनका संचलन संभव नहीं हो सकेगा। तो गुरुत्वाकर्षण बल ही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बल है। अब एक एक करके हम जो हमारी भू-आकृतिक प्रक्रिया हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, इनमें से इन्हें दो पार्टों में डिवाइड किया गया है, अंतर्जनित प्रक्रियाएं यानी जिन्हें एंडोजेनिक प्रोसेस कहा जाता है, और दूसरी है बहिर्जनिक प्रक्रियाएं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम अंतर्जनित प्रक्रियाओं की। पृथ्वी के अंदर से निकलने वाली ऊर्जा जो है ये भू-आकृतिक प्रक्रियाओं के लिए प्रमुख बल स्रोत होती है, और यही जो अंदर से निकलने वाली ऊर्जा है ये अंतर्जनित प्रक्रियाओं का मूल स्रोत है।
पृथ्वी के अंदर की ऊर्जा अधिकांशतः रेडियोधर्मी क्रियाओं, घूर्णन, ये पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना और ज्वारीय घर्षण से पृथ्वी की उत्पत्ति से जुड़ी ऊष्मा द्वारा उत्पन्न होती है। देखिए, जैसा कि हमने जब हमने प्लेट विवर्तनिकी के बारे में पढ़ा, ज्वारी संकल्पना के बारे में पढ़ा कि कैसे हमारी प्लेटें जो गति कर रही हैं, है ना, हैरी हेस का जो सिद्धांत है उसके बारे में पढ़ा, तो उन सबसे हमने ये सब चीज़ें जानी है कि पृथ्वी के अंदर ऊर्जा कैसे जनरेट होती है। तो हमारी जो पृथ्वी के अंदर की ऊर्जा है वो अधिकांशतः रेडियोधर्मी जो क्रियाएं हैं या फिर पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना या फिर पृथ्वी के अंदर होने वाला जो ज्वारीय घर्षण है, इससे पृथ्वी की उत्पत्ति से जुड़ी जो ऊष्मा है इसके द्वारा ये उत्पन्न होती है। भूतापीय प्रवणता और अंदर से निकलने निकले जो ऊष्मा प्रवाह है, इनसे प्राप्त ऊर्जा जो है ये पटल विरूपण और ज्वालामुखीता को प्रेरित करती है। यानी जो अंदर की जो प्रवणता है और अंदर से निकलने वाली जो ऊष्मा है, इससे प्राप्त ऊर्जा जो है वो पटल विरूपण को, यानी हमारी पटलों में जो हमारी भूपटल है उसमें जो संचलन वगैरह होता है उसको ये और ज्वालामुखीता को ये प्रेरित करती है। भूतापीय प्रवणता और अंदर के ऊष्मा प्रवाह भूपर्पटी की मोटाई एवं दृढ़ता में अंतर के कारण अंतर्जनित बलों की जो कार्य होते हैं वो समान नहीं होते हैं। तो ये कहीं कहीं पर आपने पढ़ा होगा कि कहीं कहीं पर हमारी भूपर्पटी की मोटाई बहुत ज़्यादा है और कहीं कहीं पर भूपर्पटी की मोटाई कम है। जैसे महासागरों की बात करें तो महासागरों में हमारी जो भूपर्पटी की ऊपरी मोटाई है वो औसत पाँच किलोमीटर से कम, पाँच किलोमीटर के लगभग है। वहीं अगर महाद्वीपों की बात करें तो महाद्वीपों में ये तीस से लेकर पैंतीस किलोमीटर के बीच में है। जबकि अगर कोई ऊंची पर्वत श्रृंखला है, जैसे हिमालय की बात की जाए तो हिमालय वाले क्षेत्र में इसकी मोटाई काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि भूतापीय प्रवणता और अंदर के ऊष्मा प्रवाह जो है ये भूपर्पटी की मोटाई और दृढ़ता में अंतर की वजह से अंतर्जनित जो बल होते हैं इनके कार्य समान नहीं होते हैं। यानी जहाँ पर भूपर्पटी मोटी है और जहाँ पर भूपर्पटी पतली है तो वहाँ पर जो अंतर्जनित बलों के जो कार्य हैं वो एक समान नहीं होंगे। पृथ्वी के आंतरिक भागों में क्रियाशील इन बलों के परिणाम स्वरूप इनकी बाह्य परत में हलचलें पैदा होती हैं, जिसे पृथ्वी की हलचलें कहते हैं। देखिए, हमारी पृथ्वी के जो अंदर जो जो भी अंतर्जनित बल हैं, अंतर्जनित जो भी कारक कार्य करते हैं, उनसे जो हलचलें पैदा होती हैं, हमारी बाहरी परत में हलचलें पैदा होती हैं, तो उन बाहरी हलचलों को पृथ्वी की हलचलें कहा जाता है। और इसी वजह से यानी कि हमारे अंदर पृथ्वी के अंदर जो लगातार जो बल कार्य कर रहे हैं, इससे हमारी पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां हैं, जैसे पर्वत, पठार, मैदान या फिर गहरी गहरी खाइयाँ, इन सब की उत्पत्ति होती है। तो इनकी उत्पत्ति होने के कारण इसे जो है रचनात्मक बल भी कहा जाता है। यानी अंतर्जनित जो प्रक्रियाएं हैं या फिर अंतर्जनित जो बल हैं, इनको रचनात्मक बल भी कहा जाता है। बल की तीव्रता के आधार पर इन्हें दो भागों में बांटा गया, यानी आपके जो अंतर्जनित प्रक्रियाएं या फिर अंतर्जनित बल हैं उनको दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है। सबसे पहले आ जाता है पटल विरूपण। देखिए, कम तीव्रता वाले बल के कारण पृथ्वी पर होने वाले संचलन को पटल विरूपण कहते हैं।
यानी पटल विरूपण एक ऐसा बल है ये जो कि बहुत धीरे धीरे होता है, कम तीव्रता वाला होता है। जैसे हमने प्लेटों का संचलन की बात की थी, जो आपकी प्लेटों का संचलन होता है, प्लेटें लगातार गति कर रही हैं, तो प्लेटों की गति कितनी होती है? पूरे साल में लगभग पाँच सेंटीमीटर या दशमलव पाँच सेंटीमीटर इनके बीच में ही होती है गति। ऐसा थोड़ी है कि प्लेटों की गति हर साल एक किलोमीटर हो, दो किलोमीटर हो, इतना तेजी से तो नहीं होती है, बहुत स्लोली होती है, आपको पता भी नहीं चलती है। तो ये जो है, ये क्या है, ये ये सब जो है ये पटल विरूपण के अंतर्गत ही आते हैं। यानी कम तीव्रता वाले बल की वजह से पृथ्वी पर होने वाले जो संचलन है इनको पटल विरूपण कहते हैं। और ये इतने ज़्यादा धीरे धीरे होते हैं कि मनुष्य को इसका आभास भी नहीं होता है। यानी इनका प्रभाव जो होता है दीर्घकाल में नजर आता है। देखिए, हिमालय की उत्पत्ति कोई एक या दो दिन में नहीं हुई है, ये लाखों करोड़ों वर्षों का परिणाम है। आपने सुना होगा कि हिमालय की ऊंचाई लगातार बढ़ रही है। तो हिमालय की ऊंचाई लगातार बढ़ने का रीजन क्या है? कि आपको आंखों से दिखाई दे रही है? नहीं दिखाई दे रही है। जब वो वैज्ञानिक उसे साल या दो साल या तीन साल में मापते हैं तब पता चलता है कि हिमालय इतना मिलीमीटर या इतना सेंटीमीटर ऊंचाई इसकी बढ़ गई है, है ना। उसका रीजन ये है कि क्योंकि आपकी जो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, आपने इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के बारे में पढ़ा होगा, तो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो है वो लगातार यूरेशियन प्लेट में धंस रही है, लगातार ऊपर की ओर बढ़ रही है। तो लगातार ऊपर की ओर बढ़ने की वजह से यहाँ की जो चट्टानें इन पर दबाव पड़ रहा है और यही दबाव जो है ऊपर की ओर, ऊपर की जो भूपर्पटी है इसको लगातार ऊपर उठा रहा है। यही रीजन है कि आपका जो हिमालय पर्वत है उसकी समय के साथ साथ ऊंचाई लगातार बढ़ रही है। तो यहाँ पर वही चीज बोली गई, इसका प्रभाव जो है ये दीर्घकाल में नजर आता है। सभी प्रक्रियाएं जो भूपर्पटी को संचालित, उत्थापित, उत्थापित का मतलब ऊपर उठाती हैं या निर्मित करती हैं, ये पटल विरूपण के अंतर्गत आती हैं। इसमें निम्नलिखित प्रक्रियाएं सम्मिलित हैं, यानी पटल विरूपण में भी कुछ प्रक्रियाएं वो सम्मिलित हैं। एक बात मैं आपको यहाँ पर स्पष्ट कर दूं, आपकी जो एनसीईआरटी किताब है उसमें उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं दिया है। यहाँ पर मैंने स्टैंडर्ड बुक का कंटेंट लिया है ताकि आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आए। तो देखिए, जो आपका पटल विरूपण है इसकी जो प्रक्रियाएं हैं, इसके अंतर्गत जो जो प्रक्रियाएं आती हैं तो उन प्रक्रियाओं को भी यहाँ पर डिवाइड किया गया है, उनको भी यहाँ पर यहाँ पर दो भागों में बांटा गया है। सबसे पहली प्रक्रिया है महाद्वीप निर्माणकारी बल। महाद्वीप निर्माणकारी बल को महाद्वीपीय संचलन या फिर महाद्वीपीय निर्माणक बल भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत महाद्वीपीय भागों पर क्रस्ट के ऊपरमुखी या फिर अधोमुखी बल को सम्मिलित किया जाता है। ऊपरमुखी का मतलब जब आपकी क्रस्ट की जो चट्टानें होती हैं ऊपर की ओर चलने लगती हैं, ऊपर की ओर लंबवत स्थानांतरित होती हैं, तो वहां पर जो बल कार्य करता है उसको ऊपरमुखी बल कहते हैं। अधोमुखी का मतलब क्या है कि नीचे की ओर लगने वाला बल है। जब आपकी चट्टानें होती हैं नीचे की ओर धंस जाती हैं तो जो बल लगता है उसको अधोमुखी बल कहते हैं। और यह बल जो है क्रस्ट की चट्टानों को अरीय या फिर लंबवत दिशा में स्थानांतरित कर देता है, इसी वजह से इसको अरीय बल भी कहते हैं। देखिए, अरीय का मतलब क्या होता है कि रेडियल रूप में, अरीय को अंग्रेजी में रेडियल कहते हैं। इस तरह से वृत्ताकार रूप में चट्टानें गति करती हैं इसको अरीय गति कहते हैं। तो ये जो बल यहाँ पर कार्य कर रहा है इसको अरीय बल कहा जाता है। इस अरीय बल के पीछे भी एक लॉजिक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपकी जो भूपर्पटी है, भूपर्पटी के बाद फिर आपका आ जाता है मेंटल वाला पार्ट, और मेंटल का भी जो सबसे ऊपरी वाला भाग है, मेंटल का भी जो सबसे ऊपरी वाला हिस्सा है, इसको दुर्बलता मंडल या फिर एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। और इसी दुर्बलता मंडल में आपका तरल मैग्मा भरा हुआ है।
आपने जब प्लेट विवर्तन की पढ़ी थी तो आपको वह याद होगा कि जो आपकी पृथ्वी की भूपर्पटी की जो प्लेटें हैं इसी तरल मैग्मा के ऊपर रखी हुई हैं। तो जो मैग्मा होता है ये वृत्ताकार आकार में या फिर अरीय रूप में गति करता है। तो मैग्मा के वृत्ताकार रूप में गति करने की वजह से जो इसके ऊपर की जो प्लेटें होती हैं उनमें भी गति होती है, तो इसी वजह से वहां पर ये बल अरीय बल जनरेट होता है। संचलन की दिशा की दृष्टि से इसे दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं ऊपरमुखी बल की, यानी अपवर्ड फोर्सेस की। देखिए, इसकी वजह से महाद्वीप या उसका कोई भाग अपनी समीप की सतह से ऊपर उठ जाता है, इसे ऊपरमुखी बल कहते हैं। यानी जब महाद्वीप का कोई पार्ट जो है, जैसे ये महाद्वीप है और इसका एक भाग जो है, यानी ये वाला हिस्सा ऊपर की ओर उठ जाए, तो इस प्रकार के जो बल नीचे से लगेगा इसको ऊपरमुखी बल कहा जाएगा। इसे उत्थापन या फिर उभार कहते हैं। ऊपरमुखी बल का ही एक अन्य प्रकार जो है उमंजन है। देखिए, उमंजन जो है जिसमें महाद्वीप का जलमग्न तटीय भाग जो है ये समुद्र तल से ऊपर उठ जाता है, इसको उमंजन कहा जाता है। ध्यान देना, जब आपके महाद्वीप पर महाद्वीप अगर महाद्वीप पर कोई भाग ऊपर की ओर उठ रहा है तो वहां पर इसे उत्थापन कहा जाएगा। यानी अगर मान लेते हैं कोई महाद्वीपीय सतह है और महाद्वीपीय सतह का कोई भाग ऊपर उठ रहा है तो वहां पर इसको क्या बोला जाएगा, उमंजन बोला जाएगा। जब आपका महाद्वीप महाद्वीप का कोई हिस्सा है जो कि जलमग्न है, समुद्र की समुद्र से जलमग्न है और वो हिस्सा ऊपर उठ जाए तो उसको उमंजन कहेंगे। अब सेकंड है इसी में अधोमुखी बल यानी डाउनवर्ड फोर्स। इसकी वजह से महाद्वीपीय भाग में दो प्रकार के धसाव होते हैं। प्रथम प्रकार में स्थल भाग स्थानीय रूप से अपनी समीपी सतह से नीचे धंस जाता है। कई बार क्या होता है, जो स्थल का भाग होता है वो अपने आप नीचे को धंसने लगता है और यह क्रिया जो होती है यह अवतलन या सबसिडेंस कहलाती है। दूसरे प्रकार में क्या होता है, स्थलखंड जो होता है सागर तल से नीचे चला जाता है और जलमग्न हो जाता है, इसे निमंजन कहा जाता है। यानी वहां पर उमंजन था ऊपरमुखी में, यहाँ पर निमंजन है। यानी जब आपका कोई महाद्वीप का कोई पार्ट है वो समुद्र में डूब जाए तो उस प्रक्रिया को निमंजन कहते हैं। अब अगला बल है पर्वत निर्माणकारी बल। देखिए, पटल विरूपण के दो प्रकार थे, एक तो महाद्वीप निर्माणकारी बल और दूसरा है पर्वत निर्माणकारी बल। और ये जो है ये भूपटल पर क्षैतिज दिशा में कार्य करता है, कुछ इस तरह से कार्य करता है। इसे जो है स्पर्श रेखी बल भी कहा जाता है और यह बल जो है दो रूपों में कार्य करता है। सबसे पहला रूप है संपीड़नात्मक बल। जब बल आमने सामने कार्य करता है तो क्या होता है, चट्टानों में संपीड़न होने लगता है, तो इसे जो है संपीड़नात्मक बल कहते हैं। इससे जो है भूपटली जो चट्टानें होती हैं उनमें वलन या फिर संवलन पड़ जाते हैं, तो ये जो है संपीड़नात्मक बल के अंतर्गत आते हैं। ये जब आपकी जब भूपर्पटी की जो चट्टानें हैं इस तरह से जब प्लेटें होती हैं उनमें जब टकराव होता है तो वहां पर क्या होता है, संपीड़न होता है। संपीड़न होने से जो वहां की चट्टानें होती हैं उनमें वलन पड़ जाते हैं या फिर संवलन पड़ जाते हैं। अगला है इसी में पर्वत निर्माणकारी बल में तनावमूलक बल। देखिए, जब बल परस्पर विपरीत दिशाओं में कार्य करते हैं, यानी जब आपकी प्लेटें जो हैं ये विपरीत दिशाओं में गमन करने लगती हैं, तो उससे वहां पर जो चट्टानें होती हैं उनमें तनाव की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। इसी वजह से इसको जो है तनावमूलक बल कहा जाता है। और तनाव की वजह से जो आपके भूपटल है इस पर भ्रंश पड़ जाते हैं, फॉल्ट बन जाते हैं, दरार आ जाती है, या फिर जो चट्टानें होती हैं धरातल की उनमें चटकने या क्रैक्स आ जाते हैं।
देखिए, अंतर्जनित बलों का ही आपका अगला प्रकार है आकस्मिक संचलन। जैसा कि आपने देखा था कि अंतर्जनित में एक पार्ट तो पटल विरूपण हो गया था, अब यहाँ पर उसका सेकंड पार्ट जो है आकस्मिक संचलन है। और आकस्मिक संचलन का भी कारण जो है पटल विरूपण ही है। नहीं, पटल विरूपण में जो जो प्रक्रियाएं, जो जो बल कार्य करते हैं, उन्हीं की वजह से धरातल पर आकस्मिक संचलन होता है। तो पृथ्वी की आंतरिक परतों से उत्पन्न अधिक तीव्रता वाले बल की वजह से जो होने वाला संचलन है, इसको आकस्मिक संचलन कहते हैं। जैसे कि आपका भूकंप है, सुनामी है, ज्वालामुखी क्रिया है, ये सभी आकस्मिक संचलन के तहत आते हैं। और इनका प्रभाव जो होता है अल्पकाल में नजर आने लगता है। जैसा कि हमने आपको पटल विरूपण में बताया था कि पटल विरूपण में जो भी प्रभाव होते हैं वो दीर्घकाल में नजर आते हैं, जबकि आकस्मिक संचलन में जो प्रभाव होते हैं वो हमें तत्काल में या फिर शॉर्ट टाइम पीरियड में ही नजर आते हैं। इससे जो है व्यापक रूप से जनधन की हानि होती है या फिर जनधन की हानि होने की संभावना होती है। आकस्मिक संचलन में सबसे पहला इसका जो है वो है ज्वालामुखीता। देखिए, ज्वालामुखीता के अंतर्गत जो आपकी पिघली हुई शैलों या फिर लावा है, ये धरातल पर आता है, भूतल की ओर इसका संचलन होता है और इसकी वजह से अनेक आंतरिक और बाह्य ज्वालामुखी स्वरूपों का निर्माण होता है। आंतरिक जो ज्वालामुखी स्थल रूप हैं उनमें कौन कौन से हैं, जैसे आपने लैकोलिथ, लैपोलिथ, फैकोलिथ, बैथोलिथ, डायक, सिल, ये सब पढ़ा था। ये क्या था? ये आंतरिक स्थल रूप थे। और जो बाह्य स्थल रूप हैं ज्वालामुखी के, उनमें आपने देखा होगा जो पृथ्वी की बाहरी सतह पर बनने वाली जो चट्टानें हैं या बाहरी सतह पर बनने वाली जो स्थलाकृतियां हैं वो सब शामिल हैं। तो ये सब क्या है, ज्वालामुखीता के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद है फिर आपका भूकंप। भूकंप के बारे में आप लोग जानते होंगे, जब प्लेटों के मध्य संचलन होता है तो प्लेटों के मध्य संचलन होने से क्या होता है, जो प्लेटें होती हैं उनकी चट्टानों में दबाव पड़ता है, तो दबाव पड़ने की वजह से वहां से ऊर्जा मुक्त होती है और वही ऊर्जा भूकंप के लिए उत्तरदायी होती है। भूकंप में क्रस्ट या फिर मेंटल के अंदर भूपटल की चट्टानों के आकस्मिक संचलन के कारण उत्पन्न कंपन की श्रृंखला को सम्मिलित किया जाता है। और आमतौर पर भूकंप जो होते हैं ये विवर्तनिक प्लेट की सीमाओं से संबंधित होते हैं। जहां जहां पर आपकी जो प्लेटें हैं एक दूसरे से टकराती हैं या फिर टच करती हैं, वहीं पर भूकंप अधिक आते हैं। या फिर भ्रंश के सहारे भी आंतरिक ऊर्जा मुक्त होती है, वहां पर भूकंप आते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं भूकंप कहाँ कहाँ पे आ रहे हैं, या तो फॉल्ट के सहारे आ रहे हैं या फिर जहां पर आपकी प्लेटें टकरा रही हैं वहां पर आ रहे हैं। अब यहाँ पर नोट के रूप में कुछ बताया गया है। पर्वतनी, पर्वतनी का मतलब पर्वत निर्माणकारी जो बल है, पर्वतनी, महाद्वीप रचना, भूकंप एवं प्लेट परिवर्तन की प्रक्रियाओं से भूपर्पटी में भ्रंश या फिर विभंग ये सब हो सकता है। और इन सभी प्रक्रियाओं के कारण दबाव, आयतन या फिर तापक्रम में परिवर्तन होता है, जिसके फलस्वरूप सेलों में कायांतरण की प्रक्रिया होती है। यानी ये सब जो प्रक्रियाएं पर्वतनी, पर्वत निर्माणकारी बल की प्रक्रियाएं हैं, महाद्वीप रचना रचनाकारी प्रक्रियाएं हैं, या फिर जो आपकी भूकंप की आकस्मिक संचलन की प्रक्रियाएं हैं, प्लेट परिवर्तन की प्रक्रियाएं, इन सबसे क्या होता है, इन सब की वजह से जो आपके पृथ्वी की सेलें होती हैं उनमें दबाव पड़ता है। तो दबाव, आयतन और तापक्रम में परिवर्तन की वजह से जो सेलें होती हैं वो उनमें कायांतरण होता है, यानी कायांतरण सेलों में वो तब्दील हो जाती हैं, चेंज हो जाती हैं।
अंतर्जनिक प्रक्रियाओं के बाद है आपकी बहिर्जनिक प्रक्रियाएं। देखिए, जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था, बहिर्जनिक प्रक्रियाओं के लिए ऊर्जा का मूल स्रोत सूर्य है। तो बहिर्जनिक प्रक्रियाएं अपनी ऊर्जा सूर्य के द्वारा निर्धारित वायुमंडलीय ऊर्जा से और अंतर्जनिक शक्तियों से नियंत्रित विवर्तनिक कारकों से उत्पन्न जो प्रवणता है इससे प्राप्त करती हैं। यानी कि जो विवर्तनिक कारक हैं उनकी वजह से जो ज्वालामुखी उद्भेदन या फिर भूकंप इत्यादि आते हैं उनसे भी ऊर्जा मुक्त होती है, तो इससे भी जो है बहिर्जनिक प्रक्रियाओं को बल मिलता है। सभी जो बहिर्जनिक भूआकृतिक प्रक्रियाएं हैं इनको अनाच्छादन के अंतर्गत रखा जाता है। अनाच्छादन का मतलब होता है कि जो बाहरी सरफेस है इसको निरावृत करना या फिर उसके ऊपर का आवरण हटाना, इसको अनाच्छादन कहा जाता है। और अनाच्छादन में दो प्रकार की प्रक्रियाओं का समावेश किया जाता है। इसमें एक तो स्थैतिक प्रक्रिया होती है और दूसरी गतिशील क्रिया होती है। जैसे अपक्षय जो है एक स्थैतिक या स्थिर प्रक्रिया है, जबकि बृहत्क्षरण, संचलन, अपरदन और परिवहन जो है ये गतिशील प्रक्रियाओं के अंतर्गत आती हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यह प्रक्रिया बताई भी गई है कि अपक्षय है, बृहत संचलन है, अपरदन या परिवहन है। इनके प्रेरक बल और ऊर्जा के बारे में बताया गया है। अपक्षय के लिए गुरुत्वाकर्षण बल, आणविक दाब या फिर रासायनिक क्रियाएं उत्तरदायी हैं। बृहत संचलन के लिए गुरुत्वाकर्षण बल उत्तरदायी है। अपरदन या परिवहन के लिए गतिज ऊर्जा उत्तरदायी है। देखिए, जहां एक और पृथ्वी के अंतर्जात भूसंचलन की वजह से पृथ्वी की सतह पर विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण होता है, तो वहीं जो आपकी बहिर्जात भूसंचलन है इनकी जो अनाच्छादन प्रक्रिया है इसकी वजह से इन बाहरी स्थल रूपों का विघटन या फिर वियोजन होता है। यानी जो आपके बहिर्जात संचलन होते हैं इनमें जो अनाच्छादन की प्रक्रिया होती है इसकी वजह से जो ये स्थल रूप हैं इनकी सतह का कटाव होता है, इनकी सतह को समतल रूप स्वरूप देने का प्रयत्न किया जाता है। इसी वजह से जो आपका बहिर्जात भूसंचलन है इसको समतल स्थापक संचलन या फिर विनाशात्मक संचलन भी कहते हैं। विनाशात्मक संचलन इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर स्थल रूपों का लगातार अपकर्षण या विघटन या वियोजन हो रहा है, इसी वजह से इसको विनाशात्मक संचलन कहा जाता है। जबकि जो अंतर्जात भूसंचलन है उसको रचनात्मक संचलन कहा जाता है क्योंकि उससे नए स्थल रूपों का निर्माण होता है। अनाच्छादन प्रक्रियाओं का प्रमुख कारण पृथ्वी के पदार्थों में प्रतिबल का विकास है। प्रतिबल यानी कि स्ट्रेस, प्रति इकाई क्षेत्र पर अनुप्रयुक्त बल को प्रतिबल या फिर स्ट्रेस कहा जाता है। और प्रतिबल का विकास जो है गुरुत्वाकर्षण खिंचाव और जलवायु कारक जैसे कि ताप प्रवणता, दाब प्रवणता, वर्षा की मात्रा में तीव्रता, आर्द्रता इत्यादि के द्वारा हो सकता है। प्रतिबल का विकास के लिए यहाँ उत्तरदायी कारक बताए गए हैं। एक तो गुरुत्वाकर्षण खिंचाव है और दूसरा जो है जलवायु के कारक हैं। तो जलवायु के कारकों में ताप प्रवणता यानी ताप में चेंजेस, दाब में चेंजेस या वर्षा की मात्रा में कमी या तीव्रता, आर्द्रता, इन सबसे प्रतिबल का विकास होता है। ठोस पदार्थ में प्रतिबल धक्का और खिंचाव से उत्पन्न होता है। यानी जो आपके ठोस पदार्थ होते हैं उनमें जो प्रतिबल उत्पन्न होता है उसका रीजन धक्का और खिंचाव है। इससे चट्टानों और धरातल के पदार्थों का क्या होता है, विघटन होता है।
धरातल के पदार्थों के सहारे सक्रिय बल अपरूपण प्रतिबल है। नहीं, धरातल के पदार्थों के सहारे जो सक्रिय बल होते हैं उनको अपरूपण प्रतिबल कहा जाता है और यही प्रतिबल जो है शैलों और धरातल के पदार्थों को तोड़ता है, यानी इससे जो चट्टानें टूटती हैं और धरातल के जो पदार्थ होते हैं वो टूटते हैं। अपरूपण प्रतिबल का परिणाम जो है कोणीय विस्थापन। कोणीय का मतलब जब जो बाहरी सतह है, बाहरी सतह का कोई हिस्सा एक पर्टिकुलर कोण में विस्थापित हो जाए उसको कोणीय विस्थापन कहते हैं, या फिर जो ऊपर की सतह है उसमें विसर्पण या फिसलन हो, तो ये सब अपरूपण प्रतिबल के परिणाम हैं। धरातल के पदार्थ गुरुत्वाकर्षण प्रतिबल के अतिरिक्त आणविक प्रतिबलों से भी प्रभावित होते हैं, यानी जो आणविक प्रतिबल है उनसे भी धरातल के पदार्थ प्रभावित होते हैं। और इनके लिए भी कई कारक हैं, जैसे तापमान में परिवर्तन, तो तापमान में परिवर्तन होने से भी जो सेलों की आणविक संरचना है उसमें परिवर्तन आता है। क्रिस्टलन की प्रक्रिया है, पिघलन है, अत्यधिक दाब पड़ने से, यानी चट्टानों में अत्यधिक दाब पड़ने से क्या होता है, जो चट्टानों की आंतरिक संरचना होती है उनमें लगातार परिवर्तन आता है। तो यहाँ पर धरातल के पदार्थों के लिए गुरुत्वाकर्षण प्रतिबल के अलावा जो आणविक प्रतिबल है ये भी उत्तरदायी हैं। रासायनिक प्रक्रियाएं सामान्यतः कणों के बीच के बंधन को ढीला करती हैं, यानी कि जो चट्टानों की आणविक संरचना है उनके बीच के जो कण हैं उनके बंधन को रासायनिक प्रक्रियाएं ढीला करती हैं और उन्हें विलेय पदार्थों में घुला देती हैं। विलेय का मतलब जहाँ पर ये चट्टानों के कण घुल जाएं उन पदार्थों को विलेय पदार्थ कहा जाता है, तो वहाँ पर इन्हें घुला देती हैं। इस प्रकार धरातल के पदार्थों के पिंड में प्रतिबल का विकास अपक्षय, बृहत्क्षरण संचलन, अपरदन और निक्षेपण का मूल कारण है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि धरातल पर विभिन्न प्रकार के जलवायु प्रदेश मिलते हैं, यानी अक्षांशों के अकॉर्डिंग जो जलवायु प्रदेश हैं उनमें विविधता आती जाती है। जैसे उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, फिर आप ऊपर बढ़ेंगे तो फिर आपको उपोष्णकटिबंधीय जलवायु देखने को मिलेगी, फिर ऊपर बढ़ेंगे तो शीतोष्णकटिबंधीय जलवायु मिलेगी, है ना। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि धरातल पर विभिन्न प्रकार के जलवायु प्रदेश मिलते हैं। इसी वजह से जो आपकी बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाएं हैं ये भी एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में भिन्न होती हैं। तापक्रम और वर्षण, एक तो ताप में डिफरेंस और दूसरा वर्षा, ये दो महत्वपूर्ण जलवायु तत्व हैं जो आपकी विभिन्न प्रकार की बहिर्जनिक प्रक्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। इसके अलावा वनस्पति का घनत्व, प्रकार, वितरण जो प्रमुखतः वर्षा और तापक्रम पर निर्भर करते हैं, ये भी बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाओं पर इनडायरेक्ट प्रभाव डालते हैं। जब जलवायु कारक समान हो तो बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाओं के कार्यों की गहनता शैलों के प्रकार और संरचना पर निर्भर करती है। यानी कहने का मतलब यह है कि केवल जलवायु कारक की बहिर्जनिक भू आकृतिक प्रक्रियाओं के लिए उत्तरदायी नहीं है, डिपेंड ये भी करता है कि उनकी सेलों का प्रकार कैसा है और संरचना कैसी है। जैसे कुछ सेलें जो होती हैं वो कठोर प्रवृत्ति की होती हैं, कुछ जो है नरम या फिर मुलायम प्रवृत्ति की होती हैं। अब मान लीजिए कोई जलवायु दशा है, वहां पर कठोर सेल जो है अपना प्रतिरोध प्रस्तुत कर सकती है, जबकि वहीं पर अन्य जो नरम या फिर जो आपकी मुलायम सेल है उसका विघटन या वियोजन जल्दी भी हो सकता है। तो यहाँ पर डिपेंड करता है सेलों की संरचना पर, उनके प्रकार पर।
अधिकांश बहिर्जनिक भूआकृतिक प्रक्रियाओं का प्रभाव जो है ये थोड़ा या फिर मंद होता है और अल्पावधि में अनवगम्य, अनवगम्य का मतलब है अति सूक्ष्म हो सकता है। दीर्घावधि में यह सतत श्रांति की वजह से सेलों को तीव्र रूप से प्रभावित करता है। सतत श्रांति का मतलब क्या है? देखिए, श्रांति का मतलब होता है थकान। सेलों के अगर संदर्भ में अगर समझने का प्रयास करें तो एक लंबी अवस्था में जब सेल जो है वो अपक्षय अपरदन की प्रक्रिया से या जलवायु दशाओं से गुजरती हैं तो सेलें कमजोर पड़ जाती हैं। तो दीर्घावधि में जो इनका जो प्रभाव है वो इन पर बहुत ज़्यादा तीव्रतर दिखाई देता है, तीव्रतर पड़ता है। अंततः यह तथ्य स्पष्ट हो जाता है कि धरातल पर विभिन्नता जो है यद्यपि मूल रूप से भूपर्पटी के उद्भव से संबंधित है, यानी धरातल पर जो भी आप विभिन्नता देख रहे हैं तो ये क्यों है? ये भूपर्पटी के उद्भव की वजह से, भूपर्पटी की संरचना और उसका जो चट्टानों का प्रकार, उसकी वजह से यहाँ पर आपको विविधता देखने को मिल रही है। अब इसी में कुछ कुछ प्रक्रियाएं जैसे अपक्षय, अपरदन, निक्षेपण, बृहद संचलन, ये सब बताई गई हैं। तो सबसे पहले अपक्षय के बारे में देखते हैं। देखिए, अपक्षय का मतलब ही है वेदरिंग। तो यहाँ पर जो जलवायु जलवायु तत्व हैं या मौसम के जो तत्व हैं उनकी वजह से अपक्षय की प्रक्रिया होती है। तो अपक्षय के अंतर्गत वायुमंडलीय तत्वों की धरातल के पदार्थों पर की गई क्रिया सम्मिलित होती है। अपक्षय को मौसम और जलवायु के कार्यों के माध्यम से सेलों के यांत्रिक विखंडन और रासायनिक वियोजन या फिर अपघटन के रूप में परिभाषित किया जाता है। यानी कहने का मतलब यह है कि अपक्षय की प्रक्रिया में जो मौसम और जलवायु है इसकी वजह से जो चट्टानें होती हैं उनमें यांत्रिक विखंडन होता है या फिर उनका रासायनिक अपघटन होता है, तो इसके रूप में अपक्षय को परिभाषित किया जा सकता है। चूंकि अपक्षय में पदार्थों का बहुत थोड़ा अथवा नगण्य संचलन होता है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह, अपक्षय में क्या होता है, मान लीजिए कोई पहाड़ या पहाड़ी है तो वहां पर जब मौसमी गतिविधियों का प्रभाव पड़ता है तो पहाड़ी जो अपने ही स्थान पर उसमें वियोजन या फिर अपघटन होने लगता है। यहाँ पर संचलन नहीं होता है, किसी प्रकार का संचलन नहीं होता है, यानी कि अपक्षय में पदार्थों का बहुत थोड़ा अथवा नगण्य संचलन होता है। और यह एक स्वस्थान है, यानी इन सिटू, यानी अपने ही स्थान पर या फिर तदस्थान या फिर ऑन साइट होने वाली प्रक्रिया है। अपक्षय प्रक्रियाएं जो हैं जटिल भौमिकीय, जलवायु, स्थलाकृतिक और वानस्पतिक कारकों के द्वारा प्रानुकूलित होती हैं। देखिए, यहाँ पर वही बात जो ऊपर लिखी हुई है वही बात यहाँ पर थोड़ा लंबी चौड़ी बता के लिखी गई है कि जो अपक्षय की प्रक्रिया है वो जटिल भौमिकी, भौमिकी का मतलब जटिल जो सरल संरचना है, जलवायु कारक हैं, जो आपकी विभिन्न प्रकार की स्थलाकृतियां हैं, पर्वत, पहाड़, मैदान या फिर जो वनस्पति के कारक हैं, इनके द्वारा प्रानुकूलित होती हैं, यानी ये सब इन सब के लिए उत्तरदायी होता है, अपक्षय के लिए उत्तरदायी होते हैं। और इन सब में जो जलवायु वाला कारक है इसका विशेष महत्व है, यानी जलवायु वाले कारक का ही अपक्षय की प्रक्रिया में सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है। हालांकि अन्य जो कारक होते हैं उनका प्रभाव उतना ज़्यादा नहीं होता, उनका उनका उतना नहीं होता, वो गौण प्रभाव में आ जाते हैं, लेकिन प्रमुख प्रभाव में जलवायु का महत्व होता है। देखिए, अपक्षय प्रक्रियाओं के तीन प्रमुख प्रकार हैं। यहाँ पर सबसे पहला प्रकार है रासायनिक अपक्षय प्रक्रियाएं, यानी केमिकल वेदरिंग प्रोसेस।
अपक्षय प्रक्रियाओं का एक समूह जैसे कि विलयन, विलयन का मतलब चट्टानों का विलेय पदार्थों में घुल जाना, कार्बोनेटीकरण यानी कार्बन डाइऑक्साइड का जल की उपस्थिति में कार्बनिक अम्ल बनाना और उसकी वजह से चट्टानों का विघटन होना, ये कार्बोनेटीकरण प्रक्रिया कहलाती है। जलयोजन, जब किसी चट्टानी सतह पर जल भर जाए और लंबे समय तक भरा रहे तो जलयोजन की प्रक्रिया से भी चट्टानें विघटित होने लगती हैं। ऑक्सीकरण का मतलब है ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो ऑक्साइड बनते हैं, है ना, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के सहयोग की वजह से जो ऑक्साइड बनते हैं उनसे चट्टानों का विघटन ऑक्सीकरण कहलाता है। तो ऑक्सीकरण तथा न्यूनीकरण ये सेलों के अपघटन, विलयन अथवा न्यूनीकरण का कार्य करते हैं, जो कि रासायनिक क्रिया द्वारा सूक्ष्म अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं। इसके बाद है आपकी भौतिक अपक्षय प्रक्रियाएं यानी फिजिकल वेदरिंग प्रोसेस। देखिए भौतिक अपक्षय को यांत्रिक अपक्षय भी कहा जाता है और ये जो है कुछ अनुप्रयुक्त बलों पर निर्भर करते हैं। यहाँ पे बल बताए गए हैं कौन कौन से बल इनके लिए उत्तरदायी हैं। एक तो गुरुत्वाकर्षण बल है, दूसरा तापक्रम में परिवर्तन। देखिए तापक्रम में परिवर्तन की वजह से जो आपकी चट्टानें होती हैं उनमें सिकुड़न या फिर फैलाव होता है और ऐसे में चट्टानें टूट जाती हैं। या फिर चट्टानों में क्रिस्टल लवों की वृद्धि हो जाए तो चट्टानों की संरचना कमजोर होने की वजह से टूट जाती हैं। पशुओं के क्रियाकलापों की वजह से उत्पन्न विस्तारण बल जो लगता है उससे भी चट्टान टूट जाती हैं। शुष्कन एवं आर्द्रण चक्रों से नियंत्रित जल का दबाव ये भी चट्टानों को तोड़ने में उत्तरदायी होता है। तो ये सभी जो बल हैं ये भौतिक अपक्षय के लिए उत्तरदायी हैं। भौतिक अपक्षय प्रक्रियाओं में अधिकांश तापीय विस्तारण और दबाव के निरुक्त होने के कारण होता है। यानी कहने का मतलब ये कि भौतिक अपक्षय जो है अधिकांशतः तापीय विस्तारण की वजह से, तापक्रम में परिवर्तन की वजह से चट्टानों में प्रसार हो रहा है, सिकुड़न हो रही है और या फिर दबाव लग रहा है, तो ऐसे में टूटने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो ये दो जो प्रक्रियाएं ये ज़्यादा भौतिक अपक्षय के लिए उत्तरदायी हैं। अब देखिए थर्ड नंबर पर है आपका जैविक कार्य यानी बायोलॉजिकल एक्टिविटी। इसके अंतर्गत भौतिक और रासायनिक अपक्षय की क्रिया में वनस्पतियों और जीव जंतुओं की जो भूमिका है इसको शामिल किया जाता है। केंचुआ, दीमक, चूहे, कृंतक यानी कुतरने वाले जो जीव हैं, तो इन जैसे जीवों के द्वारा बिल खोदने के कारण जो आपकी अनावृत सतह है यानी जो ऊपर की जो अनावृत या फिर जो हटाई हुई सतह है, इस पर रासायनिक प्रक्रिया के लिए नमी और वायु के प्रवेश में सहायता मिलती है, जिससे कि रासायनिक प्रक्रियाएं जो होती हैं तीव्र हो जाती हैं। तो ऐसे में जो सेलें होती हैं उनका विघटन या वियोजन होना स्टार्ट हो जाता है। मनुष्य के द्वारा कृषि कार्यों, निर्वनीकरण, पशुचारण इत्यादि गतिविधियों के द्वारा भी धरातली पदार्थों में वायु, जल और खनिजों के मिश्रण में सहायता मिलती है। तो ऐसे में भी यहाँ पर रासायनिक और जो भौतिक क्रियाएं तेज हो जाती हैं, तो ऐसे भौतिक रासायनिक पक्ष तेज होने से चट्टानों का विघटन हो जाता है। सड़ने वाले सड़ने वाले पौधों और पशुओं के पदार्थ ह्यूमिक, कार्बनिक और अन्य जो अन्य अम्ल हैं, इन जैसे तत्वों के उत्पादन में योगदान देते हैं। यानी जैसा कि आप लोग जानते हैं सड़े गले जो पदार्थ होते हैं उनसे ह्यूमस का निर्माण होता है। तो ह्यूमिक है, कार्बोनिक और अन्य अम्ल जैसे तत्वों के उत्पादन में जो आपके सड़े सड़ने वाले पौधे या पशु हैं ये योगदान देते हैं और इससे कुछ तत्वों का सड़ना, क्षरण या फिर घुलन बढ़ जाता है। यानी इनसे जो है चट्टानों में सड़न या फिर क्षरण या फिर जो घुलनशील की जो प्रक्रिया है वो बढ़ जाती है और ऐसे करके चट्टानों का विघटन आसानी से हो जाता है।
पौधों की जो जड़ें हैं ये भी धरातल के पदार्थों पर दबाव डालती हैं और उन्हें यांत्रिक ढंग से तोड़कर अलग अलग कर देती हैं। अब देखिए आगे यहाँ पर अपक्षय के विशेष प्रभाव बताए गए हैं। अपक्षय का विशेष प्रभाव क्या होता है? इसका एक विशेष प्रभाव है अपसल्कन। अपसल्कन का मतलब यह है कि जब चट्टान की जो ऊपरी सतह है वो टूट फूट जाए तो ये अपसल्कन कहलाती है। देखिए अपसल्कन अपक्षय का एक परिणाम है, ये प्रक्रिया नहीं है। ध्यान देना कि किसी भी चट्टानी सतह का ऊपरी भाग अगर टूट फूट जाए, ऊपर की लेयर हट जाए, तो वो अपक्षय का एक परिणाम है, अपक्षय के लिए प्रक्रिया नहीं है। यानी कहने का मतलब यह कि अपक्षय की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप भी अपसल्कन होगा, ऐसा नहीं है कि अपसल्कन से अपक्षय हो जाए। इसमें सेल या फिर आधार सेल के ऊपर से मोटे तौर पर जो घुमावदार चादर के रूप में उत्खंडित या पत्रकन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप चिकनी और गोल सतह का निर्माण होता है। यानी ऊपर की जो लेयर हट जाती है और उससे जो चिकनी या गोल सतह है वो बाहर निकल आती है। अपसल्कित गुंबद एवं टार्स क्रम से अपभारितकरण एवं तापी संकुचन से उत्पन्न होते हैं। नहीं, जो अपसल्कित गुंबद है, यानी अपसल्कित गुंबद का मतलब जैसा कि आप यहाँ पर देख पा ऊपर की इसकी लेयर हटती जा रही है, तो इसमें अपभारितकरण हो रहा है। अपभारितकरण का मतलब क्या है? ऊपर का जो लेयर का वजन वो हटता जा रहा है और टार्स का निर्माण हो रहा है। जो टार्स शिला करती है उनका निर्माण कैसे हो रहा है? जो तापी संकुचन है, तो तापी संकुचन की वजह से जो ऊपर की लेयर होती है उन लेयर के जो रासायनिक कण होते हैं उनमें संकुचन या प्रसार होता है, तो ऐसे करके वो हट जाते हैं। तो ऐसे करके अपसल्कित गुंबद और टार्स बनते हैं। तो ये भी अपसल्कन के ही परिणाम हैं। अब देखिए आगे यहाँ पर अपक्षय का महत्व बताया गया है कि अपक्षय का महत्व क्या है। अपक्षय प्रक्रियाएं जो हैं ये सेलों को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ने या फिर प्रस्तर और मृदा निर्माण के लिए मार्ग प्रशस्त करती हैं। यानी अपक्षय की प्रक्रिया ही मृदा निर्माण के लिए उत्तरदायी मानी जाती है। जैव मात्रा एवं जैव विविधता प्रमुखतः वनों की देन है और वन जो है अपक्षयी प्रभार की गहराई पर निर्भर करता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जैव मात्रा है या जैव विविधता है ये वनों की देन है और वन वनों के उगने का सबसे बड़ा रीजन क्या है? अपक्षयी प्रभार है। यानी अपक्षय से जो बनने वाली जो आपकी मिट्टी है उसी मिट्टी की जो गहराई है उसी से वन पनपते हैं, तो अपक्षयी प्रभार उसको कहा जाता है। देखिए प्रवार का अर्थ यहाँ पर मलबा से है, प्रवार का अर्थ यहाँ पर मेंटल वाले लावा या लावा या फिर मैग्मा से नहीं है, इसका अर्थ जो है मलबा से है। यदि शैलों का अपक्षय ना हो तो अपरदन का कोई महत्व नहीं होता है। नहीं, अगर शैलों का अपक्षय नहीं होगा तो अपरदन का भी कोई महत्व नहीं होगा। अपक्षय जो है बृहद क्षरण, अपरदन, उच्चावच के लघुकरण में सहायक होता है, यानी ऊंची ऊंची जो स्तराकृति उनके लघुकरण में सहायक होता है। शैलों का अपक्षय और निक्षेपण राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि मूल्यवान खनिजों जैसे कि लोहा, मैंगनीज, एल्यूमिनियम, तांबा के अयस्कों के समृद्धिकरण और संकेंद्रण में यह सहायक होता है। जो आपका अपक्षय की जो प्रक्रिया है या आपके मूल्यवान जो खनिज पदार्थ हैं इनके समृद्धिकरण में, इनके संकेंद्रण में ये सहायक होती है।
नोट में यहाँ पर समृद्धिकरण के बारे में बताया गया है कि जब शैलों का अपक्षय होता है तो कुछ पदार्थ भूमिगत जल द्वारा रासायनिक और भौतिक निक्षालन के माध्यम से स्थानांतरित हो जाते हैं और शेष बहुमूल्य पदार्थों का संकेंद्रण हो जाता है, इसी को समृद्धिकरण कहते हैं। देखिए यहाँ पर शब्द निक्षालन आया है। निक्षालन का मतलब ये है कि निक्षालन वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से जो पोषक पदार्थ हैं या फिर खनिज पदार्थ हैं वो ऊपरी स्तर से निकलकर निचले स्तरों में पहुंच जाते हैं और वहां पर ये इकट्ठे हो जाते हैं। तो ये प्रक्रिया जो है निक्षालन कहलाती है। तो यहाँ पर वही चीज़ें होती हैं कि यहाँ पर भूमिगत जल के द्वारा जो रासायनिक और भौतिक निक्षालन होता है, इसके माध्यम से क्या है कि ऊपर के जो पदार्थ हैं वो पदार्थ निकल जाते हैं और शेष जो बहुमूल्य पदार्थ होते हैं उनका संकेंद्रण हो जाता है। तो ऐसे करके ये प्रक्रिया जो है समृद्धिकरण कहलाती है। यहाँ पर सेकंड नंबर पर है आपका बृहद संचलन या मास मूवमेंट। देखिए बृहद संचलन के अंतर्गत वे सभी संचलन आते हैं जिनमें शैलों का जो बृहद मलबा है ये गुरुत्वाकर्षण के सीधे प्रभाव की वजह से ढाल के अनुरूप स्थानांतरित होता है। यानी कहने का मतलब यह है कि बृहद संचलन की जो प्रक्रिया है यह गुरुत्वाकर्षण के अधीन है। गुरुत्वाकर्षण की वजह से ही मलबा जो है ऊपरी ढाल से नीचे बहकर आता है। बृहद मलबे की संचलन की जो गति है ये मंद हो सकती है या फिर तीव्र भी हो सकती है और इसके फलस्वरूप पदार्थों के छिछले से लेकर गहरे स्तंभ प्रभावित होते हैं। यानी कहने का मतलब ये कि अगर जो मलबा ऊपर से बहकर आ रहा है उसका भार अगर ज़्यादा है तो यहाँ पर गहरे स्तंभ बनेंगे, अगर मलबा जो है हल्का है तो यहाँ पर छिछले स्तंभ बनेंगे, जिनके अंतर्गत विसर्पण, बहाव, स्खलन और पतन सम्मिलित होते हैं। विसर्पण का मतलब ये कि अगर मलबे की जो गति है अत्यंत मंद है तो मलबा जो विसर्प के रूप में बहते हुए आएगा या फिर बहाव के रूप में बहकर आएगा या फिर यहाँ पर तीव्र स्खलन या फिर एकदम पतन सा होगा, यानी एकदम से छूट कर गिर जाएगा। तो ये कुछ प्रक्रियाएं प्रक्रम इसमें शामिल होते हैं। यद्यपि बृहद संचलन के लिए अपक्षय जो है ये अनिवार्य नहीं है, परंतु यह इसे बढ़ावा देता है। देखिए जैसा कि आपको स्पष्ट कर दिया है कि पूरी की पूरी प्रक्रिया जो है ग्रेविटी के अधीन है, गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन है। तो यहाँ पर अपक्षय का कोई ज़्यादा महत्व नहीं है। ये नहीं कह सकते हैं कि अगर अपक्षय होगा तभी यहाँ पर ये प्रक्रिया होगी, ऐसा बिल्कुल नहीं कह सकते हैं। हालांकि वे चट्टानें जिनका अपक्षय हो चुका है वहां पर बृहद संचलन को बढ़ावा मिलता है। देखिए बृहद संचलन में कोई भी भूआकृतिक कारक शामिल नहीं होता है, जैसे कि प्रवाहित जल, हिमानी, वायु, लहरें और धाराएं, ये सीधे तौर पर इसमें शामिल नहीं होते हैं, क्योंकि पूरी की पूरी प्रक्रिया जो होती है वो ग्रेविटी के अधीन होती है। बृहद संचलन जो है ये अपरदन के अंदर नहीं आता है, क्योंकि इसमें पदार्थों का संचलन जो है गुरुत्वाकर्षण की सहायता से होता है, तो इसी वजह से ये अपरदन के अंदर भी नहीं आता है। असंबद्ध कमजोर पदार्थ, छिछले संस्तर वाली सेलें, भ्रंश, तीव्रता से झुके हुए संस्तर, खड़े भृगु, यानी आपने देखा होगा कि ऐसे किनारे जहां पर एकदम सीधी चट्टानें होती हैं तो खड़े भृगु या तीव्र ढाल, पर्याप्त वर्षा, मूसलाधार वर्षा और वनस्पति का अभाव, ये बृहद संचलन में सहायक होते हैं। कई बार क्या हो जाता है कि तीव्र वर्षा होने की वजह से जो ऊपरी मलबा होता है वो गीला हो जाता है, तो गीला होने से वहां पर जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो उस पर ज़्यादा लग जाता है और इसी वजह से मलबा नीचे की ओर स्थानांतरित हो जाता है।
बृहद संचलन की जो सक्रियता है इसके कई कारक होते हैं जो कि यहाँ पे बताए गए हैं। प्राकृतिक एवं कृत्रिम साधनों द्वारा सतह के आधारी पदार्थों का हटाना, एक कारक ये भी हो सकता है। ढालों की प्रवणता और ऊंचाई में वृद्धि, पदार्थों के प्राकृतिक अथवा कृत्रिम भराव के कारण उत्पन्न अतिभार, यानी कि पदार्थों का प्राकृतिक या कृत्रिम अगर भराव ऊपर की तरफ ज़्यादा कर देंगे तो भी यहाँ पर बृहद संचलन हो सकता है। अत्यधिक वर्षा, संतृप्त एवं ढाल के पदार्थों के स्नेहन द्वारा उत्पन्न अतिभार, यानी अत्यधिक वर्षा होने से क्या होगा, जो ऊपर का जो यहाँ पर पदार्थ है वो बहुत ज़्यादा गीले हो जाते हैं, तो गीला होने से क्या होता है, ग्रेविटी यहाँ पर ज़्यादा लगती है, तो पदार्थों का स्नेहन होता है और अतिभार उत्पन्न होता है, तो यहाँ पर नीचे आ जाती हैं। या फिर भूकंप आ जाए, विस्फोट या मशीनों का कंपन हो, अत्यधिक प्राकृतिक रिसाव हो जाए, झीलों, जलाशयों, नदियों से भारी मात्रा में जल निष्कासन हो, तो ऐसे में बृहद संचलन हो सकता है। या फिर प्राकृतिक वनस्पति का अंधाधुंध विनाश किया जाए, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं पहाड़ों के ढालों पर जो प्राकृतिक वनस्पति होती है तो उनकी जो जड़ें होती हैं वो मिट्टी को बांध कर रखती हैं, और अगर ऐसे में अगर वनों का अंधाधुंध विनाश कर देंगे तो क्या होगा, जो पानी बरसेगा तो पानी बरसने से मिट्टी गीली होगी, तो मिट्टी जो गीली होगी उस पर ग्रेविटी ज़्यादा लगेगी, तो ऐसे में वो एकदम से बृहद मलबे के रूप में नीचे आ जाएगी। तो यहाँ पर प्राकृतिक वनस्पति का अंधाधुंध विनाश ये भी बृहद संचलन को बढ़ावा देता है। अब देखिए बृहद संचलन के यहाँ पर तीन रूप हो सकते हैं, तीन रूप यहाँ पर बताए गए हैं। एक तो अनुप्रस्थ विस्थापन है जिसको हीप भी कहा जाता है, तो तुषार वृद्धि या फिर अन्य कारणों से मृदा का जो अनुप्रस्थ विस्थापन है ये इसमें शामिल है, या फिर प्रवाह हो सकता है एक फ्लो के रूप में बह के आए, या फिर भूस्खलन या स्खलन ये भी इसमें शामिल है। देखिए जो भूस्खलन की प्रक्रिया है वो बृहद संचलन का ही एक पार्ट है, तो यहाँ पर हम लोग भूस्खलन के बारे में जानेंगे। देखिए भूस्खलन जो है अपेक्षाकृत तीव्र और अवगम्य संचलन है। अवगम्य का मतलब एकदम से दिखाई देने वाला। इसमें स्खलित होने वाले जो पदार्थ हैं ये अपेक्षातः शुष्क होते हैं, यानी यहाँ पर जो स्खलित होने वाले पदार्थ होते हैं ये खास करके शुष्क होते हैं। असंलग्न बृहत का आकार एवं आकृति सेल में अनंतरता की प्रकृति, क्षरण का अंश और ढाल की ज्यामिति पर ये निर्भर करते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो ऊपर जो बृहत मलबा है उसका आकार कैसा है और ऊपर की जो सेलों की प्रकृति है वो कैसी है, जो क्षरण होने वाला जो पार्ट है वहाँ का ढाल कैसा है, इन सब पर भूस्खलन निर्भर करता है। इस वर्ग में पदार्थों के संचलन के प्रकार के आधार पर वर्ग में कई प्रकार के स्खलन पहचाने जा सकते हैं। तो यहाँ पर स्खलन के प्रकार बताए गए, यानी भूस्खलन भी कई प्रकार का होता है। ढाल जिस पर संचलन होता है इसके संदर्भ में पश्चावर्तन के साथ सेल मलबा की एक या कई इकाइयों के फिसलन को अवसर्पण कहते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि जो इनका बैकयार्ड वाला जो इनका जो एसिड स्लोप है उस स्लोप पर ऊपर का जो मलबा है अगर ये फिसलने लगे, स्लिप होने लगे, तो इस प्रक्रम को अवसर्पण कहा जाएगा। नहीं फिसलते हुए नीचे आए तो इसे अवसर्पण कहा जाएगा। पृथ्वी के पिंड के पश्चावर्तन के बिना मलबा का तीव्र लोटन या स्खलन, ये मलबा स्खलन है। यानी या फिर अगर ये तीव्र मात्रा में आए, देखिए देखिए यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अवसर्पण और मलबा स्खलन कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अवसर्पण में क्या है कि मलबा जो है फिसलते हुए धीरे धीरे नीचे आता है, जबकि मलबा स्खलन में क्या है कि एकदम लौटते हुए तीव्र गति से मलबा नीचे आ रहा है, तो उसको मलबा स्खलन या डेब्रिस स्लाइड भी कहा जाता है।
इसमें एक और बताया गया है कि संस्तर जोड़ या भ्रंश के नीचे पृथक शैल बृहत के स्खलन को शैल स्खलन कहते हैं। यानी कि कहीं पर अगर कोई चट्टानों का जोड़ है या फिर कोई भ्रंश के नीचे पृथक शैलें हैं तो वहां पर अगर एकदम से स्खलन हो जाता है तो उसको शैल स्खलन कहते हैं। और तीव्र जो ढाल होते हैं, खास करके जो स्टैग वगैरह भृगु वगैरह होते हैं, वहां पर शैल स्खलन बहुत आम बात है। तो वहां पर शैल स्खलन जो है बहुत तीव्र और विध्वंसक होता है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये यहाँ पर शैल स्खलन को यहाँ पर दिखाया गया है। इसमें एक और है शैल पतन। देखिए, किसी तीव्र ढाल के सहारे शैल खंडों का ढाल से दूरी रखते हुए स्वतंत्र रूप से गिरना शैल पतन कहलाता है। अब जैसे मान लीजिए कोई पहाड़ी को इस प्रकार से पहाड़ी है कोई, है ना, इस प्रकार से पहाड़ी है। अब पहाड़ का ये वाला हिस्सा कट जाए, ये वाला हिस्सा कमजोर होकर गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव की वजह से कट जाए और ये जो हिस्सा है जब टूट के गिरे तो ये कहीं टच ना हो, यानी यहाँ किसी सरफेस से टच ना हो, एकदम से नीचे आके धड़ाम से गिर जाए, तो ये जो प्रक्रिया होगी ये शैल पतन कहलाएगी। शैल पतन शैलों के फलक के उथले संस्तर से होता है, जो इसे शैल स्खलन, शैल स्खलन में देखिए यहाँ बताया गया कि जिसमें पदार्थ पर्याप्त गहराई तक प्रवाहित होते हैं, इससे अलग करता है, यानी कि शैल पतन जो है शैल स्खलन से अलग है। अब देखिए हमारे देश में बात की गई है कि हमारे देश में कौन कौन से ऐसे संवेदनशील क्षेत्र हैं जहां पर भूस्खलन एक आम बात है। तो हमारे देश में मलबा अवधाव एवं भूस्खलन जो है ये हिमालय में प्राय घटित होते हैं और हिमालय में घटित होने के यहाँ पर रीजन भी बताए गए हैं। पहली बात तो ये है कि हिमालय एक वलित पर्वत है और एक नवीन संरचना है, और जैसा कि आपको हमने बताया था कि जो आपकी इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है वो लगातार यूरेशियन प्लेट में धंस रही है, इसी वजह से यहाँ पर हिमालय वाले रीजन में जो विवर्तनिक गतिविधियाँ हैं यानी भूकंपीय गतिविधियाँ हैं बहुत ज़्यादा होती हैं। तो हिमालय जो है विवर्तनिक दृष्टिकोण से सक्रिय है। यह अधिकांशतः परतदार शैलों और असंगठित एवं अर्धसंगठित पदार्थों से बना है, क्योंकि नया है ये, इसकी जो आयु है बहुत नवीन है, तो ये असंगठित पदार्थों से बना हुआ है। एक रीजन यहाँ पर यह भी है। इसके अलावा यहाँ पर हिमालय की जो ढाल है ये मध्यम ना होकर काफ़ी तीव्र है, यानी इसकी ढाल काफ़ी तीव्र है, इस वजह से भी यहाँ पर मलबा अवधाव या फिर भूस्खलन एक आम बात है। अगर हम हिमालय की तुलना जो नीलगिरी और पश्चिमी घाट की जो किनारे हैं, पश्चिमी घाट की जो पहाड़ियाँ हैं, उनसे अगर बात करें तो यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है कि हिमालय की तुलना में जो नीलगिरी की पहाड़ियाँ हैं या फिर पश्चिमी तट के किनारे पश्चिमी घाट, ये अपेक्षाकृत विवर्तनिकी दृष्टि से अधिक स्थायी हैं, यानी इन क्षेत्रों में विवर्तनिकी की जो गतिविधियाँ हैं, भूकंपी जो गतिविधियाँ हैं, बिल्कुल ना के बराबर हैं। और ये जो एरिया है, ये जो चट्टानें हैं, नीलगिरी के पहाड़ हैं या पश्चिमी घाट जो है, ये बहुत कठोर शैलों से बना है। तो यहाँ पर मलबा अवधाव या भूस्खलन होते हैं, हालांकि उनकी जो बारंबारता है वो हिमालय की तुलना में कम है, यानी यहाँ पर यदा कदा भूस्खलन या मलबा अवधाव होता है, ऐसा नहीं है कि हिमालय की तरह हर रोज कहीं भी हो जाए। पश्चिमी घाट एवं नीलगिरी में खड़े भृगु यानी खड़े क्लिफ हैं और कगार, कगार का मतलब तीव्र कोने, इनके साथ ये तीव्रतर हैं। अतः इन स्थानों में भूस्खलन या मलबा अवधाव के साथ प्राय जो सीधे शैल पतन है ये भी होता है। जैसा कि हमने बताया था यहाँ पर खड़े भृगु होते हैं, खड़े ढाल होते हैं, वहां पर इस तरह की जो चट्टानें बाहर निकली होती हैं तो वहां पर शैल पतन एक आम बात है।
इसके बाद है आपका अपरदन एवं निक्षेपण। देखिए, अपरदन की जो क्रिया है इसके अंतर्गत शैलों के टूटने फूटने, कटने से लेकर उनके परिवहन की क्रिया को सम्मिलित किया जाता है। अर्थात अपरदन और निक्षेपण जो है एक गत्यात्मक प्रक्रम है। अपरदन के द्वारा जो उच्चावच है इसका निम्नीकरण होता है, यानी जो आपका ऊपरी उभार वाला ऊंचाई वाला हिस्सा है इसका निम्नीकरण होता है, अर्थात जो भूदृश्य है ये विघर्षित होते हैं। अपक्षय जो है अपरदन में सहायक होता है। यहाँ पे फिर से बताया गया कि अपक्षय जो है अपरदन में सहायक होता है, लेकिन अपक्षय जो है अपरदन के लिए अनिवार्य दशा नहीं है। यानी ये जरूरी नहीं है कि अगर अपक्षय नहीं होगा तो अपरदन नहीं होगा, ऐसा जरूरी नहीं है। अपरदन, अपरदन में अपक्षय सहायक है, केवल सहायक है। धरातल के पदार्थों का अपरदन और परिवहन जो है ये वायु, प्रवाहशील जल, हिमानी लहरों और धाराओं, भूमिगत जल द्वारा होता है। देखिए यहाँ पर जो आपके जलवायु कारक हैं वो उत्तरदायी होते हैं। यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल उत्तरदायी नहीं होता है, यहाँ पर जो जलवायु कारक हैं वो अपरदन के लिए उत्तरदायी होते हैं, जिनमें कि वायु, प्रवाहशील जल, हिमानी लहरें, धाराएं या भूमिगत जल, ये सब उत्तरदायी होते हैं। देखिए वायु, प्रवाहशील जल और हिमानी, ये चार जो आगे के कारक हैं ये जलवायु दशाओं द्वारा नियंत्रित होते हैं। और लहरें जो हैं ये थल और जलमंडल के अंतरापृष्ठीय तटीय प्रदेश में कार्य करती हैं। यानी कि यहाँ पर अंतरापृष्ठीय तटीय प्रदेश का मतलब ये है कि कोस्टल रीजन जो है वहाँ पर लहरें काम करती हैं। यानी कोस्टल रीजन जो होता है वहीं पर तो समुद्र की लहरें टकराती हैं, वहीं पर तो महाद्वीप की सीमा खत्म होती है, तो यहीं पर ये लहरें काम करती हैं। भूमिगत जल का जो कार्य है ये प्रमुखतः किसी क्षेत्र की आश्मिक विशेषताओं द्वारा निर्धारित होता है। आश्मिक का मतलब क्या है कि वहाँ की सेल संरचना कैसी है, वहाँ की जो चट्टानें कैसी हैं। भाई भूमिगत जल तभी तो कार्य कर पाएगा जब वहाँ की चट्टानें, मान लीजिए चट्टानें बहुत नरम हो, चट्टानें चूने पत्थर की बनी हो, तो वहाँ पर जो स्थलाकृतियाँ बनेंगी, जैसे वहाँ पे कारस्ट स्थलाकृतियाँ बन सकती हैं, है ना। यदि शैलें पारगम्य, पारगम का मतलब जिनमें पानी आसानी से आर पार हो जाए, पारगम्य घुलनशील एवं जल प्राप्त हैं, तो केवल कारस्ट यानी चूनाकृत आकृतियों का निर्माण होता है। देखिए इनके बारे में हम जो आपकी चूनाकृत आकृतियां हैं या भूमिगत जल के द्वारा जो आकृतियां बनती हैं, स्थलाकृतियां बनती हैं, उनके बारे में हम अगले अध्याय में विस्तार से पढ़ने वाले हैं। इसके बाद अपरदन की जब क्रिया होती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो अपरदन के कारक हैं उनके द्वारा जो मलबे का अपरदन हो जाता है, तो आगे चलकर फिर मलबे का निक्षेपण होता है। तो निक्षेपण जो है अपरदन का परिणाम होता है। ढाल में कमी के कारण जब अपरदन के कारकों के वेग में कमी आ जाती है तो परिणामतः बाद में क्या होता है, अवसादों का निक्षेपण प्रारंभ हो जाता है, खास करके मैदानी इलाकों में। देखिए जब ऊंचे ढाल से जो मलबा है वो अपरदित होकर जब आगे मैदानी इलाकों में पहुंचता है तो ये मलबे की जो गति होती है धीमी हो जाती है, तो ऐसे में मैदानी इलाकों में इसका निक्षेपण प्रारंभ हो जाता है। पहले जो है स्थूल और बाद में सूक्ष्म पदार्थ निक्षेपित होते हैं। स्थूल का मतलब यह है कि पहले जो बड़े आकार के पदार्थ होते हैं, जैसे जैसे नदी का वेग कम होता जाएगा, पानी का वेग कम होता जाएगा, तो सबसे पहले क्या होगा, जो बड़े पदार्थ होंगे उनका निक्षेपण पहले होगा, और जो छोटे महीन बारीक पदार्थ होते हैं वो दूर तक बहकर जाते हैं, तो उनका निक्षेपण दूरी पर होता है।
निक्षेपण से निम्न भूभाग भर जाते हैं। वहीं अपरदन के कारक जैसे हैं बताए गए अपरदन कारक कौन कौन से, प्रवाहयुक्त जल, हिमानी, वायु, लहरें, धाराएं और भूमिगत जल इत्यादि, ये निक्षेपण के कारक के रूप में भी कार्य करने लग जाते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि ये जो कारक हैं ये न केवल अपरदन के कारक हैं बल्कि ये निक्षेपण के कारक के रूप में भी कार्य करते हैं। जैसे प्रवाहयुक्त जल है तो ये निक्षेपण में भी काम करता है, यानी जल की गति अगर मंद होगी तो जल में मौजूद जो अवसाद होंगे उनके निक्षेपण उनका होना लगेगा। ऐसी हिमानी भी है, हिमानी भी जब धीरे धीरे करके नीचे आती है तो अपने साथ अवसादों को लेकर आती है और ऐसे करके निचले भाग में ये अवसादों का निक्षेपण करने लगती है। यानी कहने का मतलब ये कि यहाँ पर जो अपरदन के कारक हैं वो कारक निक्षेपण भी, निक्षेपण का कार्य भी करते हैं। इसके बाद है आपका मृदा निर्माण, सॉइल फॉर्मेशन। देखिए मृदा जो है एक गत्यात्मक माध्यम है, यानी कि मृदा में लगातार परिवर्तन होते रहते हैं, जिसमें बहुत सी रासायनिक, भौतिक और जैविक क्रियाएं जो हैं ये अनवरत चलती रहती हैं। यानी कि मृदा में जो रासायनिक प्रक्रम है, भौतिक क्रियाएं हैं, जैविक क्रियाएं लगातार चलती रहती हैं, इससे मृदा का निर्माण होता है। इसी वजह से मृदा जो है गत्यात्मक माध्यम है। मृदा जो है अपक्षय अपकर्ष का परिणाम है। यानी अपक्षय का मतलब क्या है, जो वेदरिंग की वजह से चट्टानें टूट फूट जाती हैं, उनका जो विघटन हो जाता है उससे मिट्टी बनती है। यह वृद्धि का माध्यम भी है। मृदा जो है वृद्धि का माध्यम, यानी मृदा में जैसे जैसे पोषक तत्व बढ़ते जाते हैं तो यहाँ पर पेड़ पौधों की वृद्धि भी होती है, तो ये वृद्धि का माध्यम भी है। यह एक परिवर्तनशील एवं विकासोन्मुख तत्व है। ये परिवर्तनशील तो है लेकिन विकासोन्मुख है, क्योंकि इसमें हम विविध प्रकार की जो फसलें हैं या विविध प्रकार के जो पेड़ पौधे उगा सकते हैं। देखिए मिट्टी की जो बहुत सारी विशेषताएं हैं ये मौसम पर भी डिपेंड करती हैं और मौसम के साथ ये बदलती रहती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर बताया गया है, देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आईएएस परीक्षा में पूछा भी गया है। यदि मिट्टी जो है बहुत अधिक ठंडी या बहुत अधिक शुष्क होती है तो यहाँ पर जैविक क्रियाएं जो होती हैं मंद या फिर बंद हो जाती हैं। खास करके जो बर्फीले इलाके होते हैं जहाँ पर मिट्टी के ऊपर बर्फ जमी रहती है तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर जो जैविक क्रियाएं होती हैं या तो मंद हो जाती हैं या फिर पूरी तरह से बंद हो जाती हैं। पेडालॉजी जो है ये मृदा विज्ञान है और पेडालॉजिस्ट एक मृदा वैज्ञानिक होता है। यानी पेडालॉजी, मिट्टी विज्ञान को पेडालॉजी कहा जाता है और पेडालॉजिस्ट जो है मिट्टी वैज्ञानिक होता है, मृदा वैज्ञानिक होता है। आगे यहाँ पर मृदा निर्माण की प्रक्रियाएं बताई गई हैं, यानी प्रोसेस ऑफ सॉइल फॉर्मेशन, कैसे मिट्टी का निर्माण होता है। देखिए मृदा निर्माण या मृदा जनन जो है सबसे पहले अपक्षय पर निर्भर है। जो जनक चट्टानें हैं उनके अपक्षय पर ही निर्भर है। सर्वप्रथम क्या है, अपक्षित प्रवार। प्रवार का मतलब यहाँ पर मेंटल वाला पार्ट नहीं है, यानी तरल मैग्मा वाला पार्ट नहीं है। अपक्षित प्रवार का मतलब ये मलबा, प्रवार का अर्थ यहाँ पे मलबा के सेंस में लगाएंगे कि सबसे पहले जो अपक्षित प्रवार है या फिर जो लाए गए पदार्थ हैं इनके निक्षेप बैक्टीरिया या फिर अन्य जो निकृष्ट पौधे जैसे कि काई, लाइकन, इनके द्वारा उपनिवेशित किए जाते हैं। यानी कि जो भी मलबा होता है उस मलबे में सबसे पहले बैक्टीरिया या फिर जो काई लेकिन लेकिन जो आपके अन्य जो पौधे हैं ये वहां पर आके उन उनमें जो है अपनी प्रक्रिया स्टार्ट कर देते हैं। यानी सबसे पहले मिट्टी में बैक्टीरिया की या फिर जो काई लिकेन है इनकी प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है और धीरे धीरे करके ये जब काम करते हैं तो ये मिट्टी को उपजाऊ बनाना स्टार्ट कर देते हैं। जीव एवं पौधों के जो मृत अवशेष हैं ह्यूमस के एकत्रीकरण में सहायक होते हैं। देखिए ह्यूमस जो है सड़े गले पदार्थों के अवशेष होते हैं, तो जो जीव या पौधों के मृत अवशेष होते हैं ये ह्यूमस एकत्रीकरण में सहायक होते हैं और ह्यूमस जो है मिट्टी को पोषक तत्व प्रदान करता है।
प्रारंभ में गौड़ घास एवं फर्श की वृद्धि होती है। यानी सबसे पहले मिट्टी में कौन सी चीज़ें उगती हैं? गौड़ घास या फर्न्स, इनकी वृद्धि हो सकती है। बाद में पक्षियों और वायु के द्वारा लाए गए बीजों से वृक्ष और झाड़ियों में वृद्धि होने लगती है। यानी प्रक्रिया पूरी समझाई गई है। कहीं पर अगर नवीन मिट्टी बन रही है तो सबसे पहले नवीन मिट्टी बनने के क्रम में वहाँ पर जो फसलें उपजेंगी, वहाँ पर जो पौधे उपजेंगे, उनमें गौड़ घास होगी या फिर फर्न्स वगैरह इनकी वृद्धि होगी। और बाद में जब पक्षी या फिर वायु के द्वारा वहाँ पर बीज जब ला के बिखेर दिए जाएंगे तो वहाँ पर वृक्ष या झाड़ियाँ इनमें वृद्धि होने लगती है। पौधों की जो जड़ें हैं ये बिल बनाने वाले जानवर मृदा को छिद्र में स्पंज जैसा कर देते हैं। देखिए पौधों की जड़ें हैं या बिल बनाने वाले जानवर हैं, ये मिट्टी को छिद्र में स्पंज जैसा कर देते हैं। तो ऐसा करने से क्या होता है, जो मृदा मृदा होती है उनमें जब मिट्टी में छेद कर दिए जाते हैं तो मृदा में अच्छे से वायु प्रवेश कर जाती है, वायु और जल अच्छे से प्रवेश कर जाता है। तो ऐसे करके मृदा और ज़्यादा उपजाऊ बनती है। इस प्रकार जल धारण करने की क्षमता, वायु के प्रवेश आदि के कारण अंततः परिपक्व खनिज एवं जीव उत्पाद युक्त मृदा का निर्माण होता है। यानी इस सब प्रक्रम के बाद जो है यहाँ पर परिपक्व मृदा का निर्माण होता है। अब यहाँ पर मृदा निर्माण के कारकों के बारे में बात की गई है। मृदा निर्माण जो है पांच मूल कारकों के द्वारा नियंत्रित होता है। इन पांच मूल कारकों में पहला कारक जो है जलवायु है। इसमें जलवायु प्रवणता, वर्षा और बाष्पीकरण की बारंबारता या अवधि और आर्द्रता, ये सभी जो हैं मृदा निर्माण को प्रभावित करते हैं। जैसे कुछ स्थानों की जलवायु जो है शुष्क होती है, कुछ स्थानों की जलवायु आर्द्र या फिर उष्णकटिबंधीय जलवायु होती है। तो ये सब चीज़ें जो है मृदा निर्माण को प्रभावित करती हैं। इसके अलावा तापक्रम में जो मौसमी और दैनिक भिन्नता होती है, इससे भी मिट्टी का निर्माण प्रभावित होता है। सेकंड है आपका मूल पदार्थ या सेल, यानी पेरेंट मटेरियल, यानी अर्थात वो सेल हैं जिनसे मिट्टी का निर्माण होता है। देखिए ये जो है ये एक निष्क्रिय नियंत्रक कारक है। मृदा निर्माण जो है गठन संरचना और सेल निक्षेप के खनिज और रासायनिक संयोजन पर निर्भर करती है। यानी कि मिट्टी का जो निर्माण है वो गठन संरचना पर या फिर जो सेल निक्षेप है उसमें खनिज और रासायनिक संयोजन कैसा है इस पर यह डिपेंड करता है। मूल पदार्थ के अंतर्गत अपक्षय की प्रकृति एवं उसकी दर, आवरण की गहराई या मोटाई, ये प्रमुख विचारणीय तत्व होते हैं। मूल पदार्थ का मतलब यह है कि जिस चट्टान का अपक्षय हुआ है तो उसकी प्रकृति कैसी है, चट्टान की प्रकृति कैसी है और किस दर से अपक्षय हुआ है, वहां पर उस अपक्षय से जो उस अपक्षय के अवसाद है उनका जो निक्षेपण हुआ है उसका जो आवरण है उसकी गहराई या मोटाई कितनी है, इससे भी मिट्टी का निर्माण प्रभावित होता है। जब मृदाएं बहुत ज़्यादा नूतन या फिर कह सकते हैं यंग होती हैं और पर्याप्त परिपक्व नहीं होती हैं तो मृदाओं और मूल सेलों के प्रकार में घनिष्ठ संबंध होता है। नहीं, जब मिट्टी जो है युवावस्था में होती है या बिल्कुल नूतन होती है तो ये बिल्कुल सेल जैसी जो मूल सेल है उस जैसी दिखती है। तीसरा कारक है आपका स्थलाकृति या उच्चावच। देखिए स्थलाकृति या उच्चावच ये भी एक निष्क्रिय नियंत्रक कारक है। स्थलाकृतियों में आपके पर्वत, पहाड़, पठार ये सब शामिल हैं, मैदान वगैरह ये सब इसमें शामिल होते हैं।
तो स्थलाकृति जो है मूल पदार्थ के आच्छादन अथवा अनावर्त होने को सूर्य की किरणों के संबंध में प्रभावित करती है। जैसे मान लीजिए कोई पहाड़ है तो पहाड़ का जो पवन विमुख ढाल है या पवन सम्मुख ढाल है, इससे भी मिट्टी का निर्माण प्रभावित होता है। इसके अलावा जो सूर्य का प्रकाश है, सूर्य का प्रकाश उस स्थान पर कैसा पड़ रहा है, तो ये भी चीज़ें जो है मिट्टी को प्रभावित करती हैं। जो आपके तीव्र ढाल होते हैं, यहाँ पर मृदा छिछली होती है और सपाट उच्च क्षेत्रों में गहरी और मोटी होती है। देखिए तीव्र जो ढाल होते हैं वहाँ पर जो अवसाद होते हैं उन अवसादों का निक्षेपण नहीं हो पाता है। यही कारण है कि पहाड़ों के तीव्र ढाल पर मिट्टी की जो लेयर होती है बहुत पतली होती है, जबकि जो मैदान वगैरह होते हैं वहाँ पर मिट्टी का पर्याप्त मात्रा में वहाँ पर पर्याप्त मात्रा में अवसादों का निक्षेपण हो जाता है। इसी वजह से वहाँ पर मिट्टी की जो परत होती है वो गहरी या फिर मोटी होती है। निम्न ढालों जहाँ अपरदन मंद और जल का परिस्रवण अच्छा रहता है, मृदा निर्माण बहुत अनुकूल होता है। यानी कि जो निम्न ढाल हैं और वहाँ पर अपरदन जो है बहुत मंद गति से हो रहा है, साथ ही साथ जो जल का परिस्रवण है, जल भी वहाँ पर मिल जा रहा है, तो वहाँ पर मिट्टी का निर्माण जो बहुत अच्छा खासा होता है। सपाट समतल क्षेत्रों में चीका मिट्टी के मोटे स्तर का विकास हो सकता है और जैव पदार्थ के अच्छे एकत्रीकरण के साथ मिट्टी का रंग भी गहरा काला हो सकता है। यानी कि सपाट समतल जो क्षेत्र है, अगर वहाँ पर जल की उपलब्धता है तो वहाँ पर चीका मिट्टी का विकास हो सकता है, और अगर मान लीजिए वहाँ पर जैव पदार्थ या फिर ह्यूमस की उपलब्धता ज़्यादा है तो ऐसे में मिट्टी का जो रंग है वो गहरा काला हो सकता है। चौथा कारक है अब आपका जैविक क्रियाएं या फिर बायोलॉजिकल एक्टिविटीज। देखिए मृदा में जो जैव पदार्थ है ये मिट्टी की नमी धारण की क्षमता और नाइट्रोजन इत्यादि को जोड़ने में सहायक होते हैं। यानी कि जैविक पदार्थ जो हैं ये मिट्टी की जो नमी धारण क्षमता है इसको बढ़ाते हैं, उसमें नाइट्रोजन की उपलब्धता को बढ़ाते हैं। मृत पौधे मृदा को शून्य विभाजित जैव पदार्थ ह्यूमस प्रदान करते हैं, क्योंकि ह्यूमस जो है सड़े गले जीवों के अवशेष ही तो होते हैं, सड़े गले जीव जंतु या फिर पौधे जो होते हैं उनके अवशेष होते हैं, तो ये जो है ये ह्यूमस प्रदान करते हैं। बैक्टीरियल कार्य की जो गहनता जो है ये ठंडी और गर्म जलवायु की मिट्टियों में अंतर को दर्शाती है। यानी कि जहाँ पर ठंडी जलवायु होती है वहाँ पर ह्यूमस एकत्रित हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर बैक्टीरियल जो वृद्धि है या बैक्टीरियल जो गतिविधियाँ होती हैं वो धीमी पड़ जाती हैं। जैसे उप आर्कटिक और टुंड्रा जलवायु में जो गतिविधियां हैं बैक्टीरिया की वो बहुत कम हो जाती हैं, तो यहाँ पर निम्न बैक्टीरियल क्रियाओं के कारण अवयोजित जैविक पदार्थों के साथ पीट के संस्तर यानी दलदली संस्तर विकसित हो जाते हैं। ये देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, उन्हें लगता है कि जो ठंडे स्थानों की मिट्टी होती है वहाँ पर ह्यूमस की मात्रा कम होती होगी। नहीं, ठंडी इलाकों की जो मिट्टी होती है वहाँ पर ह्यूमस जो एकत्रित हो जाता है, वहाँ पर ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा होती है। वहीं आर्द्र, उष्ण और भूमध्य की जलवायु में बैक्टीरियल वृद्धि की जो क्रियाएं होती हैं बहुत सघन होती हैं और बहुत तेजी से होती हैं और मृत वनस्पति शीघ्रता से ऑक्सीकृत हो जाती है, जिससे मिट्टी में ह्यूमस की मात्रा जो है बहुत कम रह जाती है। नहीं, खास करके जो भूमध्य रेखीय जो इलाके हैं या फिर आर्द्र आर्द्र या उष्णकटिबंधीय जो इलाके हैं वहाँ पर क्या है, वहाँ पर जो बैक्टीरियल गतिविधियाँ हैं बहुत तेज़ी से हो रही हैं और तेज़ी से होने की वजह से जो मृत वनस्पति है शीघ्रता से ऑक्सीकृत हो जा रही है, तो ऐसे में यहाँ पर ह्यूमस की मात्रा जो है कम हो रह जाती है।
बैक्टीरिया एवं मृदा के जीव हवा से गैसीय नाइट्रोजन प्राप्त कर उसे रासायनिक रूप में परिवर्तित कर देते हैं, जिसका पौधों के द्वारा उपयोग किया जा सकता है। इस प्रक्रिया को नाइट्रोजन निर्धारण कहा जाता है। जैसे यहाँ पर कुछ बैक्टीरियो के नाम बताए गए हैं जो कि नाइट्रोजन निर्धारण करने में सहायक हैं। तो राइजोबियम, तो राइजोबियम एक प्रकार का बैक्टीरिया तंतु वाले पौधों के जड़ ग्रंथिका में रहता है, यानी कि राइजोबियम जो है ये पौधों के जो जड़ ग्रंथि होती है उसमें रहता है और ये मेजबान पौधों के लिए लाभकारी नाइट्रोजन निर्धारित करता है। देखिए पौधे जो है वातावरण से डायरेक्ट नाइट्रोजन ग्रहण नहीं कर सकते हैं, तो पौधे जो है इन्हीं बैक्टीरियल गतिविधियों के माध्यम से नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। मृदा निर्माण में चींटी, दीमक, केंचुए, कृंतक, कृंतक का मतलब कुतरने वाले, ये सभी महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि ये मिट्टी में बार बार ऊपर नीचे करते रहते हैं और मिट्टी में छिद्र इत्यादि बनाते हैं, जिससे कि मृदा जो पारगम्य हो जाती है उसमें वायु, पानी इत्यादि आसानी से प्रवेश कर जाते हैं। तो ऐसे में मृदा की जो पोषण क्षमता है ये भी बढ़ जाती है। अगला कारक है कालावधि, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए मृदा निर्माण प्रक्रियाओं के प्रचलन में सबसे इंपॉर्टेंट है काल, समय की अवधि, क्योंकि समय की जो अवधि है ये मृदा की परिपक्वता या मृदा की जो मैच्योरिटी है और उसके पार्श्व का यानी प्रोफाइल का विकास निर्धारण करती है। यानी जितना ज़्यादा समय लगेगा, जितना ज़्यादा समय व्यतीत हो जाएगा, उतना ही मृदा का जो प्रोफाइल है यानी सॉइल प्रोफाइल है उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा। सॉइल प्रोफाइल का मतलब ये कि जो मृदा की जो लेयर्स हैं वो लेयर्स उसमें ज़्यादा होंगी। थोड़े समय पहले निक्षेपित जलोढ़ मिट्टी या हिमानी टिल से विकसित मृदाएं ये तरुण या फिर युवा मानी जाती हैं और उनमें संस्तर का अभाव होता है, यानी जो युवा मृदाएं होती हैं वहाँ पर जो मिट्टी के लेयर्स हैं, मिट्टी के जो संस्तर हैं, कम संस्तर पाए जाते हैं या फिर इनमें संस्तर होते भी हैं तो कम विकसित होते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, सबसे ऊपर जो है मिट्टी का संस्तर यहाँ पर वो होराइजन बोला जाता है, यानी कि इसको ऑर्गेनिक लेयर बोला जाता है। इसके बाद फिर आपका टॉप सॉइल आ जाती है, फिर सब सॉइल है, फिर पेरेंट मटेरियल है, फिर बेड रॉक है। तो ऐसे करके लेयर्स होती हैं। तो देखिए जब मृदाएं काफ़ी ज़्यादा युवा अवस्था में होती हैं, तो जैसा कि हमने आपको बताया था, जब युवा अवस्था में होती हैं तो मिट्टी जो है अपने जो जनक सेल है उनके काफ़ी ज़्यादा नज़दीक होती है। तो उनके नज़दीक होने का मतलब क्या है कि मिट्टी एकदम से ऐसी मालूम पड़ती है जैसे सेल से अभी हाल ही हाल बनी है, हाल ही हाल चट्टानी मिट्टी बनी है, इस तरह से दिखाई देती है। तो जैसे जैसे पुरानी होती जाएगी वैसे वैसे उसमें ये संस्तर, उसमें ये प्रोफाइल में संस्तर ही जुड़ते जाते हैं और मिट्टी की परत मोटी होती जाती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।